बिग बॉस के सेट पे मेरा रेप हुआ ये बात शायद आप सबको पता होगी वा रे वा क्या इंसाफ है आप लोगों का और किस तरह के जलील नाली के कीड़े हो तुम लोग और आपने सोचा मैं कभी उठोंगी ने इस कोमा के स्टेट से सल्मान ने पूरा साथ दिया है सुनाक्षी सिना उसके परिवार का मुझे दबाने में जब भी मैंने सल्मान खान के अगेंस रिवोल्ट करने की कोशिश की जब भी मुझे उनकी कोई हरकत पसंद नहीं आए अगले दिन सुनाक्षी सिना की फोटो चपवा दी जाती थी ये बताने के लिए कि दब के जीना सीखो सुनाक्षी सिना की नौकरानी बन के जीना सीखो विग बॉस में मैं बहुत अच्छा कर रही थी जिस दिन मैं Big Boss को एंटर करने जारी थी उस घर में, मुझे समीर बैनर जी का फोन आया, जो महेश बट के कास्टिंग एजन्ट है, वो उस समय कास्ट कर रहे थे जिसम टू के लिए, उन्होंने बोला आप अभी आ सकते हैं ओफिस, मैंने का अभी तो मैं जा रही हूं सेट्स पर कर जग पर, तो I can't come, तो मैंने का, what a waste of a beautiful opportunity, जब Big Boss में मेरा नाम हुआ, मुझे फेम मिला, लोगोंने मुझे पसंद किया, मैं पॉपिलर कंटेस्टन थी, तो मुझे unceremoniously दो बज़े रात को निकाल दिया गया, अभी तक मुझे पता नहीं है, मुझे किस, for what reason was I evicted at two o'clock at night, after being humiliated and called violent, सल्मान ने पूरा साथ दिया है, सौनाक्षी सिना उसके परिवार का, मुझे दबाने में, इसमें कोई दो राय है ही नहीं, उनके पूरे परिवार ने साथ दिया, सौनाक्षी सिना के परिवार का, मुझे दबाने में, मुझे सप्रेस करने में, मुझे लूपने में, अब एक और बात, बिग बॉस के सेट पे मेरा रेप हुआ, ये बात शायद आप सब को पता होगी, What was that? आप मेरे को अपने रियालिटी शो पे बुला रहे हैं, as a guest, as a participant, आप मेरे को कॉंट्राक्ट में आपने लिख के मुझे साइन कराया है, कि आप मेरा वाहां रेप करने वाले और मैं चुप बैठूंगी, What was that? I was raped on the sets of Big Boss 5, and after that, they banned me from the show. Why? When I'm a popular contestant, people from Pakistan, people from Belgium, people from Malaysia, people from Mauritius, keep messaging me on social media, हम आपको Big Boss पे वापस देखना चाते हैं. मुझे क्यों नहीं बुलाए जाता वापस Big Boss पे? Big Boss 5 के बाद, जब इलनों को लगा कि we'll get into trouble, you know, क्योंकि हमने जो किया है, सेक्स पे इसे रेप करके, इसे जलील करके हमने आदी राक को निकाल दिया, तो मुझे ट्रेड कर दिया गया सल्मान खान के परिवार में. वो कैसे? मुझे सल्मान खान के साथ बांद के, कि मैं सुबह, दुफैर, शाम, सल्मान खान का नाम जबती रहूं, और इलो का काम बनता रहे, उसकी नौकरानी मुझे बनाया जाए, और करोडो सुनाक्षी कमाए. वारे वा, क्या इंसाफ है आप लोगों का, और किस तरह के जलील नाली के कीड़े हो तुम लोग, कि तुम लोग ने मेरे एक टॉय बनाके, खिलवार करके मेरा इस्तिमाल किया, और आपने सोचा मैं कभी उठोंगी ने, इस तुमा के स्टेट से, मुझे कभी पता नहीं चलेगा.